हेलो, नमस्कार और स्वागत है एक बार फिर आपका CricPlex पर। जी हाँ, इस समय ग्रुप स्टेज के मैचेस समाप्त हो गए हैं और सुपर 8 के मैच अब यहाँ से शुरू हो रहे हैं। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन मुकाबला होगा, फाइटिंग होगा, क्योंकि अब थोड़ा सा जो कॉन्टेस्ट है, जो लड़ाई है, वो कहीं ना कहीं बड़ी होने वाली है। तो एक बहुत ही बेहतरीन मैच इस वक्त यूएसए और ये मैच South Africa के बीच जो होने जा रहा है, उस मैच की प्रीव्यू लेकर मैं आपके बीच में हाजिर हूँ। और ये मैं बताना चाहूंगा, ये ग्रुप 2 का ये पहला मुकाबला है, वैसे सुपर 8 का ये भी पहला मुकाबला है। तो ये देखने वाली बात होगी कि इस टूर्नामेंट में अब तक यूएसए ने दो बड़े उलटफेर किए थे। पहला उलटफेर पाकिस्तान को जब उन्होंने हराया और दूसरा उलटफेर की मैं बात करूं तो उन्होंने जो कनाडा के साथ मैच खेला और बड़े अंतर से, आप देखें तो चेस किया था। माफ कीजिए, मैं ये कहना चाहूंगा कि 194 का टारगेट उन्होंने 197 रन बना के जो वो पारी खेली थी एरॉन जोन्स ने, वो आज भी आपके दिमाग में होगी। तो एक अच्छा मैच होगा, सबसे बड़े उलटफेर करने वाली टीम बनी यूएसए और धमाकेदार शुरुआत की है। पहली बार T20 खेल रहे हैं और कॉन्फिडेंस उनका सातवें आसमान में है। और मेरा ये मानना है, जब आपके कॉन्फिडेंस के साथ बैटिंग और बॉलिंग का कॉम्बिनेशन बन जाता है तो फिर आप आगे बहुत ही आसानी के साथ जा सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं थोड़ा सा हम, आप देखें तो इनकी बैटिंग और बॉलिंग लाइनअप पे दोनों टीमों का क्या रह सकता है, कंपेयर करें तो दोनों में कौन भारी पड़ सकता है या मैच के ऊपर किसकी ज्यादातर पकड़ हो सकती है। वहीं अगर मैं यूएसए की बैटिंग की बात करूं तो बहुत ज्यादा प्रभावित नहीं किया है, बहुत ज्यादा इनिंग्स मिली भी नहीं है और रन्स भी देखने को नहीं मिले। लेकिन एरॉन जोन्स ने जो वो 90 के ऊपर रन बनाए थे वो बहुत ही बेहतरीन। मोनांक पटेल फिट नहीं है अभी, थोड़ा सा उनका स्वास्थ्य उतना अच्छा नहीं है, हालांकि उनके ना रहने पर शायद एरॉन जोन्स कैप्टन हो सकते हैं। फिर भी देखने वाली बात है कि क्या उस मुकाबले में तैयार हो जाएंगे। नीतीश कुमार है, बहुत ही अच्छी छोटी छोटी पारियां खेल रहे हैं टीम के लिए और ये देखने वाली बात है। कॉरी एंडरसन एक बहुत ही बड़ा नाम, न्यूजीलैंड के पूर्व खिलाड़ी, लेकिन वर्तमान में यूएसए के लिए खेल रहे हैं। और आपको मैं बताऊं इस समय यूएसए की टीम में 8 भारतीय, 2 पाकिस्तानी और 1 न्यूजीलैंड, यानी कि यूएसए की टीम है लेकिन प्लेयर्स तो दूसरे मुल्कों से भी हैं। और वहीं अगर हम बॉलिंग की बात करें तो ये चौंकाने वाला नाम सौरभ नेत्रवलकर ने तो कमाल किया है। मुझे जो लगता है कि ये जो बॉलिंग कर रहा है बिंदास बॉलिंग है, लेफ्ट आर्म सीमर है। विराट कोहली का विकेट लेना पहले ओवर में, पाकिस्तान के खिलाफ भी शानदार गेंदबाजी, भाई ये छा गए हैं। वैसे भारतीय मूल के हैं, ये बेंगलोर से आते हैं और इन्होंने अंडर 19 का world cup भी खेला है और आपको याद होगा उस समय भी इन्होंने बहुत ही धमाकेदार प्रदर्शन किया था। और इसके अलावा किंचिगे हैं और साथ ही साथ जगदीश सिंह, नीतीश कुमार भी और अली खान, नीतीश कुमार के साथ अली खान, ये दो नाम भी गेंदबाजी में बड़ा अच्छा कमाल का प्रदर्शन कर रहे हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा, ये बैलेंस जो लगती है टीम मुझे बॉलिंग में ज्यादा बेहतर नजर आ रही है और बॉलिंग से ही पाकिस्तान को उन्होंने अपनी गेंदबाजी के दम पे उन्होंने हराया था। दूसरी तरफ हम बात करें South Africa इस टूर्नामेंट में 8 पॉइंट के साथ ऊपर तो है, लेकिन कुछ मैचेस में तो बहुत ही क्लोज एनकाउंटर हुए हैं। जी हाँ, मैं बताना चाहूंगा बांग्लादेश के खिलाफ वो आखिरी के ओवर में जीतना और वहीं पे नेपाल के सामने आखिरी बॉल पे 1 रन से मैच जीतना। तो अभी भी साउथ अफ्रीकन बॉलिंग तो अटैक अच्छा है भैया, लेकिन बैटिंग में उन्हें कुछ करना है, लचर प्रदर्शन रहा है। और ये देखने वाली बात है कि कैप्टन एडन मार्करम के अलावा डीकॉक और वैसे हेनरिक क्लासेन तो कमाल कर रहे हैं, वो अगर चल गए तो फिर South Africa के लिए एक बड़ा अचीवमेंट होगा बैटिंग लाइनअप में। और साथ ही साथ डेविड मिलर हैं, वो भी एक्सपीरियंस के साथ इस टूर्नामेंट में बने हुए हैं और देखना है उनका एक्सपीरियंस कितना होता है। तो ओवरऑल कोलैप्स रही है बैटिंग लाइनअप, लेकिन उम्मीद करता हूं कि शायद अगले मैच में क्या उनकी बैटिंग में निखार आएगा। बॉलिंग में तो वो उनके बल्ले बल्ले हैं। जी हाँ, कैगिसो रबाड़ा के अलावा रिकेल्टन और इसके अलावा एनरिक नोकिया, ये नाम चौंकाने वाला है। इस बंदे के अंदर बहुत ही दम है, क्या बॉलिंग कर रहे हैं। उनकी गेंदबाजी को समझना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। बैटिंग में भी थोड़ा कमाल किया है, यानी कि ऑलराउंडर है टीम के लिए। तो अब इस मैच में मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा स्पिन अटैक को भी रखना चाहेंगे। तबरेज शम्सी के साथ केशव महाराज, वो लेफ्ट आर्म जो स्पिन अटैक है ना, वो कहीं ना कहीं इस मैच में एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनेगा। तो उम्मीद करते हैं 50-50 का मैच होगा। यूएसए को भी कमजोर नहीं आंकना होगा। South Africa के लिए थोड़ी सी मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, world cup के इतिहास में अंतिम के मैचों में वो दबाव को झेल नहीं पाते हैं और इसीलिए शायद उनके नाम के आगे चौकस लग जाता है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि ऐसा ना हो, दोनों टीमें अच्छा खेलें, 50-50 का ये मैच होगा। बहुत बहुत धन्यवाद CricPlex पे बने रहने के लिए।